फिल्मी संगीत कभी हीलिंग नहीं देता मनुरंजन देता है भारत का अमरित कलश हम एक ऐसा शो लेकर आए हैं जिसमें न केवल मनुरंजन है ओरिजिनल संगीत है सत्ता में बैठने के लिए एक देव दूत आ गया है कोई एक परमात्मा का भेजा हुआ सम्वाहक आ गया है प हमारा संगीत आता है यह कोई फिल्मी संगीत हीलिंग में नहीं आता काम यह समझ लो आप है मेरे दर्शकों है मेरे शुरुताओं हम तो आप ही से हुगे हैं फिल्मी संगीत कभी हीलिंग नहीं देता मनुरंजन देता है और हम मनुरंजन के लिए बने ही नहीं हैं सब क्यों क्योंकि थोड़ी सी आपत्ती आती है तो मनुरंजन नहीं याद आता आपको आपको परमात्मा याद आते हैं परमात्मा का सुमिरन याद आता है और मनन याद आता है थोड़ी सी विपत्ती आते ही और ऐसा कोई घर नहीं जहां विपत्ती ना हो तो क्यों ना हम पहले से अप संगीत है ट्रेडिशनल संगीत है पारम पर एक संगीत है पारम पर एक संगीत के साथ साथ रंग रूप वेश भूशा वो सब अपने अपने राजियों की ला रहे हैं 28 राज्य और आठ के इंद्शासित प्रदेशों से 170 नग हम ढूंड के लाए पहले तो हम पागल होकर मेहन की हमने इतने जुनून से जब आप भक्ती और परिश्रम करते हैं आस्था के साथ समर्पन के साथ निष्ठा के साथ तो मेरे परमात्मा घट में बैठते हैं ऐसे ऐसे हीरे मिले ऐसे डाइमंड मिले कि कुछ ने तो मुंबई फस्ट टाइम देखा कुछ ने ट्रेन फस्ट भारत की क्या हालत कर दी तो ये हालत अब नहीं होगी क्यों क्यूंकि भारत का भारत युग स्वर्न युग आ रहा है मिरे भारत को सबसे पहले तो सत्ता में बैठने के लिए एक देव दूत आ गया है कोई एक परमात्मा का भेजा हुआ समवाहक आ गया है जो बड़ी बहुत बिगड़ गई थी सविस्थिती अब धीरे धीरे करते साइंस में हम आगे चल रहे हैं स्पोर्स में अब हम हम आगे चल पहले स्पोर्स को हलके में लेते थे स्पोर्स और म्यूजिक को तो ऐसे समझते थे कि नहीं यह कुछ बेकार की चिज़ यह हो गया था मानसिक् बनने को देख रहे थे और अंग्रेज अपने को एकसप्ट नहीं कर रहे थे तो यह बीच की जो कड़ी थी एक लॉट यह आ गया था और एक ऐसा जिसे डाउन ट्रोडन कहते हैं जिसको फ्रंट में आने ही नहीं दिया जा रहा था यानि उनको एमपावर किया ही नहीं जा रहा था आज मेरे भारत का भाग्य है कि इस तरह के प्यारे भारत को परमात्मा ने समार दिया अब युग बदल रहा है स्वन युग में पहले तो सबसे पहले प्रदान मंत्री हमें ऐसे दे दिये जो एक तपस्वी स्वरूप है एक साधू स्वरूप है बस सेवा कर रहा ह और सेवा जैसे आश्रम की मंदिरों की होती है, ऐसे मेरे भारत की सेवा हो रही है, हर फ्रंट पे हम एमपावर हो रहे हैं, कंगले नहीं हो रहे हैं, एमपावर ये शब्द है, जिनको हम स्वावलंबी बनाना कहते हैं, अब नारी शक्ति को आगे लाया जा रहा है, मैं तो हजार साल का रोग कहता हूँ, हजार साल का रोग क्या, दस साल में दूर हो जाएगा क्या, दीरे दीरे, दीरे रे मना, दीरे सब कुछ होए, माली सींचे सो घड़ा, रितु आये फल होए, अभी रितु आ रही है, परमात्मा का दूत आ गया, परमात्मा के दूत की म अबी भी बहुत आयोग्य लोग हैं हमारे सत्ताओं में भी लेकिन दीरे दीरे छंट रही है काई हट रही है और दीमक हट रही है पहले तो यहीं से शुरुआत हो गई उसके बाद जब आप हर शेत्र में नेक नियत और निष्ठा और समर्पन से कोई कार्य करेंगे तो वो का पुनाचल से आके गा रहा है कोई हिमाचल से आके गा रहा है कोई नोर्थीस्ट के मनिपूर से आके गा रहा है और वहां की कल्चर बता रहा है देखे कोई भी हमारे हैं सिर्फ गाही नहीं रहा सिर्फ गाने के लिए तो बहुत सारे आपके पास साधन है आप बटन और आपको मनोरेंजल उपलब्द हो जाएगा फ्री में बत्तमीजियां फ्री में उपलब्द हैं परन्तु तमीज के लिए मंदिर जाना पड़ता है और मंदिर आपके दूर नहीं है आपके घट में है आप हिर्दय में अगर शुद्धता रखेंगे पवित्रता रखेंगे तो मंदिर है ये मेरा दाता यहीं मेरा परमात्मा यहीं बैटा हर इंसान को पता होता है वो क्या घटिया काम कर रहा है और क्या घटिया बोल रहा है लेकिन वो ही मंदिर को avoid कर रहा है अंदर का मंदर बता रहा है बैठके मेरे परमात्म घट में बैठे हुए बताते हैं सब को नहीं भे तु गलत step ले रहा तु गलत वचन दे रहा है तु ने आवेश में आके क्रोध में आके बढ़े का किसी का अनादर कर रहा है तुझे पता नहीं तु किसका अनादर कर रहा है तु मेरा ही अनादर कर रहा है क्यों कि उसमें भी मैं ही बैठा हूँ दैत और दानव युगों-युगों से रहे हैं परंतु संगहार वद जो हुआ है वो दानवों का हुआ है कभी किसी ने सुना है कि देवों का वद हुआ तो ऐसे में हमारी संस्कृति का पुनर जागरण है ये भारत का अमरित कलश ये केवल मनुरंजन के लिए हम रियालिटी शो बना नहीं रहे बावन एपिसोड का ये शो है जो छे महीने तक चलेगा डीडी नेशनल पर चोबिस फरवरी से शायम साथ बज़े से आठ बज़े तक के प्राइम टाइम में ये आएगा नाम देखे ऐसा है जैसे फिल्मी लोग कर रहे हैं गोरे गाव फिल्म सिटी में शूट चल रहा है देखे हमें भोतिक रूप में ही रहना होगा परंतु बांट ना भी आध्यात्म को ही पड़ेगा क्योंकि हर घर में बीमारी घुस चुकी है पहले भारत बीमार नहीं होता था पहले भारत जूट नहीं बोलता था ये सब जूट कपट ये हमें बार के लोग जब आकरांता आए हमारी सब्यता का विनाश किया हमारी शिक्षा का विनाश किया हमारे साहित्य का विनाश किया हमारे जीवन शैली को विगार दिया और हमें भ्रमित करके जब जहां जिस देश का मूल मंत्र होता था वसुधाइव कुटूंब कम, कर्म ही धर्म है, जिस देश का ये मूल मंत्र होता था, सब मिल जुलकर रहते थे, उस देश में कैसे बाँट के चले गए, कैसे दिमाग लग गए, कि तु छोटा है, तु जुसे नफरत कर रहे हैं, तु बड़ा है, तुझे अकड में रहना चाहिए, और इस तरह से मानसिक्ता विकृत करके, भारत को विकृत कर दिया, अब समय है, चेत तेरे नर्चेत, तेरा चिड़िया चुक गई खेत, जो जगता है, वही जगाता है, आज ये जो शो है, ये सिर्फ मनुरंजन के लिए न अठाइस राज्य, आठ केंदर शासित प्रदेश, पूरा भारत दिख रहा है, एक भारत, श्रेष्ट भारत का प्रतिमान, और आपका बावला, उनमत, कैलाश खेर, हमको कुछ और नहीं चाहिए, न हमें स्टार डिगरी चाहिए, न हमको रॉक स्टार चाहिए, न हमें सेल थक्रिष्ट अ